नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं बजाज ऑटो स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, यहां पर गिरावट हमें देखने को मिली। पैंतीस सौ अठहत्तर रुपये अस्सी पैसे पर क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाया। वहीं थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर देखेंगे अभी भी स्टॉक में एक सपोर्ट बरकरार है। ये सपोर्ट है बत्तीस सॉरी पैंतीस सौ बीस रुपये अट्ठावन पैसे का। इस सपोर्ट का खासा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर इस सपोर्ट लेवल को भी स्टॉक ब्रेक करता है तो देखिए पैंतीस सौ तक के लेवल दिखा सकता है। लेकिन जिस प्रकार से वापस रिकवरी देखने को मिल रही है, अगर यही तेज़ी बरकरार रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है छत्तीस सौ, छत्तीस सौ पचास, यहाँ तक कि छत्तीस सौ पचहत्तर तक के टारगेट भी स्टॉक अचीव कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसका आपको ध्यान रखना है। छत्तीस सौ सड़सठ रुपये के इस रेजिस्टेंस लेवल को जब तक स्टॉक ब्रेक नहीं करता, कोई भी फ्रेश बाइंग हमें नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी बाइंग का मौका यहाँ पर अभी नहीं बनता है, केवल वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चलनी पड़ेगी। जैसे ही बाइंग का शानदार मौका बनता है, हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तब तक सपोर्ट्स का ध्यान रखें, स्टॉप लॉसेस लगाकर चल सकते हैं। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है बजाज ऑटो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।